इस वीडियो में दी हुई जानकारी इंटरनेट से ली गई है। हम इस वीडियो में किसी भी दवाई का प्रचार नहीं करते। किसी भी दवाई को इस्तमाल करने से पहले एक बार डॉक्टर से जरूर सलाह ले। अगर आप इस वीडियो को देखकर किसी दवा का उपयोग करत या जलन से राहत देकर gastroesophagal reflux रोग यानि की acid reflux और peptic ulcer रोग के इलाज के लिए किया जाता है। ये acid को भी बैसर करता है और पेट की परेशानी को कम करने के लिए gas के आसान मार्क को बढ़ावा देता है। अरेफ 40 mg, 150 mg कैपसूल एसार बिना भोजन के डॉक्टर द्वारा बताई गई खुराक और अवधी तक ली जाती है। आपको दी जाने वाली खुराक आपकी स्थिती पर निर्भर करती है और आप दवा के प्रती कैसी प्रतिक्रिया करते हैं। आपको इस दवा को तब तक लेते रहना चाहिए जब तक आपका डॉक्टर सलाह देता है। यदि आप बहुत जल्दी इलाज बंद कर देते हैं तो आपके लक्षन वापस आ सकते हैं और आपकी स्थिती और खराब हो सकती है। अपनी स्वास्थ्य सेवा टीम को उन सभी अन्य दवाओं के बारे में बताएं जो आप ले रहे हैं क्योंकि कुछ इस दवा से प्रभावित हो सकती हैं या प्रभावित हो सकती हैं। सबसे आम दुश प्रभाव दस्थ, पेट दर्द, सिर्दद, पेट फूलना और लार उत्पादन में व्रिद्धी हैं। इनमें से अधिकान शस्थाई हैं और आम तोर पर समय के साथ हल हो जाती हैं। अपने चिकित्सक से सीधे संपर्क करें यदि आप इनमें से किसी भी दुश प्रभाव के बारे में चिंतित हैं। यह दवा चक कर आना और नींद का कारण हो सकती हैं। इसलिए जब तक आप यह नहीं जानते कि यह दवा आपको कैसे प्रभावित करती हैं। तब तक गाड़ी न चलाएं या ऐसा कुछ भी न करें जिसमें मानसिक ध्यान केंद्रित करने की आवशक्ता हो। इस दवा को लेते समय शराब पीने से बचें क्यूंकि इससे आपकी नींद खराब हो सकती है। जीवन शेली में बदलाव जैसे ठंडा दूद पीना और गर्म चाय, कॉफी, मसालेदार भोजन या चॉकलिट से परहेज करना आपको बहतर परिनाम प्राप्त करने में मदद कर सकता है। यदि आप गुर्दे की बीमारी से पीडित हैं, तो इस दवा को लेने से पहले अपने डॉक्टर को सूचित करना महत्वपूर्ण है। यदि आप गर्भवती हैं, गर्भावस्था की योजना बना रही हैं या स्तनपान करा रही हैं, तो आपको अपने डॉक्टर को भी बताना चाहिए। विडियो को पूरा देखने के लिए धन्यवाद। अगर आपको विडियो अच्छी लगी हो तो विडियो को लाइक करें। और साथ ही हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन बेल आइकॉन पर क्लिक करें। और आल नोटिफिकेशन को क्लिक करें। तो आजी त दो आजी तो आजए ये तो आजए।